स्वागत है साथियों, आज के इस लेक्चर में हम लोग पर डिस्कस करने वाले हैं गुप्त साम्राज्य। पिछले लेक्चर्स की तरह दृष्टि क्विक बुक हिस्ट्री की जो बुक है, हम लोग इसमें जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको डिस्कस करेंगे। जो इम्पोर्टेंट हैं उसको मैंने यहाँ पर हाईलाइट कर रखा है। इसके अलावा भी इसको देखते हैं तो बहुत कम समय में आपका ये चैप्टर बहुत अच्छे से ईजिली रिवाइज हो जाएगा। आइए शुरू करते हैं। चौथी सदी ईस्वी के प्रारंभ में अगर कोई बड़ा संगठित राज्य देखा जाए तो कुषाण, शक, इन सब का शासन उस समय रहता है, लेकिन उनकी शक्ति काफ़ी कमज़ोर होती है। <clears throat> एक चलता है सातवाहन वंश, लेकिन ये भी तीसरी सदी के मध्य से पहले समाप्त हो गया था। तो कोई बड़ा साम्राज्य नहीं था, कोई बड़ा संगठित राज्य नहीं था। इस समय उदय होता है गुप्त राजवंश का। तो इनमें कई आते हैं, जैसे राजतंत्रों में गुप्त, नाग, आभीर, इक्ष्वाकु, गणतंत्रों में अर्जुनायन, मालव, यौधेय, लिच्छवी, ये सभी कुषाणों के पतन के बाद उत्तर भारत में उदय होता है इनका। चार शताब्दियों तक भारत का सामाजिक, धार्मिक, साहित्यिक, वैज्ञानिक, तकनीकी विकास होता रहा, जो मुख्यतः गुप्त राजाओं के शासनकाल से संबंधित है। गुप्त वंश से संबंधित बातें हैं। आरंभिक राज्य उत्तर प्रदेश और बिहार में था, लेकिन उत्तर प्रदेश का जो है वो अधिक महत्व था। <clears throat> कैसे पता चलता है? क्योंकि आरंभिक मुद्राएं जो हैं, गुप्त मुद्राएं और अभिलेख मुख्यतः उत्तर प्रदेश से ही पाए गए हैं। ये गुप्त कौन थे? संभवतः वैश्य थे। क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या ये कुषाणों के सामंत रहे? तो ऐसे भी प्रमाण मिलते हैं। क्यों? कुषाणों से प्राप्त सैन्य तकनीक एवं वैवाहिक संबंधों ने गुप्त साम्राज्य के प्रसार में एवं सुदृढ़ीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। क्या प्रमुख स्रोत हैं? तो सबकी तरह साहित्यिक, पुरातात्विक, विदेशी स्रोत मिलते हैं। साहित्य में देखिए, एक प्रमुख है विशाख दत्त का देवी चंद्रगुप्तम। देखिए, एक उसमें शासक हैं रामगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय। तो रामगुप्त की ऐतिहासिकता के बारे में जानकारी विशाख दत्त के नाटक देवी चंद्रगुप्तम से ही मिलती है। इसके अलावा कालिदास, चूँकि चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के नवरत्नों में थे, तो इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं ऋतु संहार, कुमार संभवम, मेघदूत, मालविकाग्निमित्रम, अभिज्ञान शाकुंतलम, इनसे भी इनके बारे में जानकारी मिलती है। शूद्रक ने लिखा है मृच्छकटिकम, ये भी प्रमुख स्रोत है। वात्स्यायन की रचना है कामसूत्र, इससे भी गुप्तकाल की जानकारी मिलती है। पुरातात्विक स्रोतों में बात करें तो अगर सबसे महत्वपूर्ण कोई है तो वो है प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख। किसका है ये? समुद्रगुप्त का है। इसमें कई शासकों के नाम का उल्लेख मिलता है, अभी इसको हम अच्छे से आगे डिस्कस करेंगे। <clears throat> देखिए, स्कंदगुप्त का जो भीतरी स्तंभ लेख है ये हूण आक्रमण के बारे में जानकारी देता है।
जो स्कंदगुप्त का जूनागढ़ अभिलेख है, इस बात की जानकारी मिलती है कि सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण करवाया गया था। तो छोटी छोटी बातें हैं पूछी जाती हैं। हूण आक्रमण के बारे में जानकारी किससे मिलती है? सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण स्कंदगुप्त ने कराया, इसकी जानकारी किससे मिलती है? जूनागढ़ अभिलेख से। सिक्कों से संबंधित बातें हैं। जो सोने के सिक्के होते थे गुप्त काल में, उनको कहा जाता था दीनार। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। चांदी के सिक्कों कहा, कहा जाता था रूपक या रुपयक, और तांबे के सिक्कों को कहा जाता था माशक। तो सोना, चांदी, तांबा, दीनार, रूपक या रुपयक, माशक। ठीक है। अब ये जो स्वर्ण सिक्के हैं उनका सबसे बड़ा भंडार कहाँ से मिला है? तो राजस्थान में मिला है, बयाना से। ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है। कला संस्कृति में मंदिरों में तिगवा का विष्णु मंदिर है, ये जबलपुर मध्य प्रदेश में स्थित है। भूमरा का शिव मंदिर है, ये सतना मध्य प्रदेश में है। नचना कुठार का पार्वती मंदिर है, ये पन्ना मध्य प्रदेश में स्थित है। भीतर गांव का मंदिर ये कानपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर ये झांसी उत्तर प्रदेश में स्थित है। तो ये मैच द फॉलोइंग में कई बार पूछा गया है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट लेके रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। तो जो मंदिर है, मूर्तियाँ हैं, चैत्यगृह हैं, उनसे भी कला स्थापत्य की जानकारी मिलती है। अजंता और बाघ की गुफाओं के कुछ चित्र भी गुप्तकालीन माने जाते हैं। तो ये तो रहा आपका साहित्यिक पुरातात्विक। विदेशी यात्रियों के विवरण में कौन प्रमुख है? तो दो हैं, एक फाहियान है, क्योंकि चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में भारत आते हैं तो मध्य देश का वर्णन करते हैं। क्या क्या प्रमुख बातें कही हैं इन्होंने, थोड़ा सा भी इसको डिस्कस आगे इस बुक में इसको डिस्कस किया गया है, वो आपको एक स्क्रीनशॉट में मिल जाएगा। ह्वेनसांग, इन्होंने कुमारगुप्त प्रथम, बुधगुप्त, नरसिंहगुप्त, बालादित्य आदि गुप्त शासकों का उल्लेख किया है। इसके विवरण से पता चलता है कि कुमारगुप्त ने नालंदा महाविहार की स्थापना करवाई थी। ठीक है, तो ये जानने के रहे स्रोत, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बुक में इसको एक्सप्लेन किया गया है। अगर गुप्त राजवंश का प्रारंभिक इतिहास देखें तो माना जाता है कि इसकी जो स्थापना है वो श्रीगुप्त ने करी है। क्यों? दो मोहरें प्राप्त हुई हैं, इनके ऊपर संस्कृत में लिखा है श्री गुप्तस्य, तो प्रतीत होता है कि श्रीगुप्त नाम के व्यक्ति ने इस वंश की स्थापना की थी। तो इसने महाराज की उपाधि धारण की थी। ये महाराज जो है ये सामंतों की उपाधि होती थी, तो जिससे पता चलता है कि वह किसी शासन शासक के अधीन शासन करते थे, इसलिए कहा जाता है कि कुषाणों के सामंत थे ये।
इत्सिंग का एक विवरण मिलता है जिसमें श्रीगुप्त उसने मगध में एक मंदिर निर्माण करवाया, मंदिर के खर्च के लिए 24 ग्राम दान में दिए। इसके बाद उसका पुत्र घटोत्कच गुप्तवंश का शासक बना। एक है सुपिया का लेख। तो स्कंदगुप्त के सुपिया का लेख जो है वो रीवा मध्य प्रदेश से प्राप्त होता है। यहाँ से गुप्तों की वंशावली घटोत्कच के समय से ही प्रारंभ मानी जाती है। ठीक है, इसमें पता चलता है कि गुप्तों का राजनीतिक इतिहास घटोत्कच के समय से ही प्रारंभ हुआ, लेकिन वास्तविक संस्थापक माने जाते हैं चंद्रगुप्त प्रथम, क्योंकि इन्होंने गुप्त संवत चलाया था। जो इनका राज्याभिषेक की तिथि है वो है 319 ईस्वी और इसे ही गुप्त संवत का आरंभ माना जाता है। आप जानते हैं जो हमारा राष्ट्रीय संवत है शक संवत, तो उसमें 78 ईस्वी है, 241 वर्ष अगर जोड़ दीजिए तो गुप्त संवत की तिथि निकल आती है। एक बार यही क्वेश्चन आयोग में पूछा गया था कि शक संवत और गुप्त संवत के बीच में कितने वर्षों का अंतर है। तो सीधा सा मतलब था उस क्वेश्चन का कि आपको दोनों की तिथियां पता हैं कि नहीं, तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे। गुप्त संवत की भी तिथि पूछी जाती है, इसका प्रारंभ 319 ईस्वी और किसके समय में प्रारंभ हुई, तो चंद्रगुप्त प्रथम की राज्याभिषेक की तिथि है ये, यहीं से गुप्त संवत का आरंभ माना जाता है। हालांकि इसका जो, जो ये संवत चलता है ये गुप्त सम्राटों के काल तक ही प्रचलित रहा। ठीक है, अब चंद्रगुप्त प्रथम से संबंधित जो प्रमुख बातें हैं जो पूछी जाती हैं, तो चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी और लिच्छवी राज्य की राजकुमारी कुमार देवी के साथ विवाह कर लिच्छवियों की सहायता से अपनी शक्ति बढ़ाई। तो एक तो इनकी उपाधि हो गई महाराजाधिराज, पत्नी का नाम हो गया कुमार देवी। पुष्टि कहाँ से होती है, तो इनके स्वर्ण सिक्के मिलते हैं। कौन से? सोने के सिक्के। लेकिन उन सोने के सिक्कों के प्रकार हैं, पूछा जाता है किस राजा से संबंधित हैं। चंद्रगुप्त कुमार देवी प्रकार के। तो कभी-कभी चंद्रगुप्त नहीं रहता है, केवल लिख दिया जाता है कुमारगुप्त प्र-, कुमार देवी प्रकार के सिक्के। तो अब ये आपको ध्यान रखना है कि राजकुमारी कुमार देवी का विवाह हुआ था चंद्रगुप्त प्रथम से। ऑप्शन में आपके द्वितीय वगैरह भी रख सकता है। लिच्छवी प्रकार के सिक्के, राजा रानी प्रकार के सिक्के, विवाह प्रकार के सिक्के। तो देखिए ये किसके सिक्के हैं, चंद्रगुप्त प्रथम के हैं। ऐसे क्वेश्चन विकल्प में रहेंगे। <clears throat> दूसरा प्रमाण लिच्छवियों के संबंध का मिलता है समुद्रगुप्त के प्रयाग अभिलेख में। इसे, इसमें उसे लिच्छवी दौहित्र कहा गया है। तो दो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, लिच्छवी दौहित्र कहाँ कहा गया है, समुद्रगुप्त के प्रयाग अभिलेख में। इनके स्वर्ण सिक्के जो हैं वो चंद्रगुप्त कुमार देवी प्रकार, लिच्छवी प्रकार, राजा रानी प्रकार, विवाह प्रकार के हैं। अब जो इनके वैवाहिक संबंध थे उससे इनका विस्तार भी काफ़ी होता है, प्रभुत्व बढ़ता है। तो जब इन्होंने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी के साथ विवाह किया तो इनको मिला वैशाली राज्य।
उसने अपने स्वर्ण सिक्के पर अपना और कुमार देवी का नाम खुदवाया। इन सिक्कों के पिछले भाग पर लिखा है लिच्छवयः, यानी कि लिच्छवी। तो लिच्छवियों से संबंध इनका स्पष्ट रूप से प्रमाणित हो जाता है। क्योंकि नए संवत के प्रवर्तन का श्रेय जो है चंद्रगुप्त प्रथम को दिया जाता है और इसका जो प्रचलन माना गया है वो तीन सौ उन्नीस सौ बीस में माना गया है, ये फ्लीट महोदय के अनुसार है। गुप्त वंश के शासकों में अगर देखा जाए तो चंद्रगुप्त प्रथम पहला शासक था जिसने चांदी का सिक्का चलाया, रूपक या रुप्यक, जिसका नाम अभी आपने देखा। समुद्रगुप्त को अपना उत्तराधिकारी बनाने के बाद चंद्रगुप्त प्रथम ने संन्यास ग्रहण कर लिया था, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आ जाते हैं समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को विंसेंट स्मिथ ने कहा है भारत का नेपोलियन। पहला क्वेश्चन यही है, नेपोलियन क्यों कहा गया है? क्योंकि इन्होंने आर्यावर्त उत्तर की तरफ, दक्षिणावर्त दक्षिण की तरफ के बारह बारह शासकों को पराजित किया। तो काफ़ी चक्रवर्ती सम्राट प्रतीत होते हैं और थे भी। इन्हें भारत का नेपोलियन कहा जाता है। इनका समय है 350 से 375 ईस्वी, इम्पॉर्टेंट है। 350 ईस्वी में गद्दी पर बैठते हैं, भारत का नेपोलियन कहा जाता है। बारह बारह राजाओं को उन्होंने पराजित किया था। इनसे संबंधित कई बातें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको देखते हैं। तो समुद्रगुप्त की जो ये दिग्विजय है, इसकी जानकारी के स्रोत कहाँ हैं? आपने प्रयाग प्रशस्ति जो है पढ़ा है, इसको कहा जाता है इलाहाबाद प्रशस्ति भी कहा जाता है, स्तंभ लेख। देखिए ये जो स्तंभ लेख है वास्तव में ये अशोक ने बनवाया था कौशाम्बी में। अशोक निर्मित यह स्तंभ मूलतः कौशाम्बी में स्थित था, जिसे अकबर ने इलाहाबाद में स्थापित करवाया था। अब इससे संबंधित थोड़ा देखते हैं समुद्रगुप्त से संबंधित। समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे हरिषेण। हरिषेण प्रयाग प्रशस्ति के लेख के सातवें श्लोक में, किसमें? सातवें श्लोक में समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का उल्लेख करता है। नाम कौन से इंपॉर्टेंट हो गए? हरिषेण। कहाँ करता है? तो प्रयाग प्रशस्ति में। प्रयाग प्रशस्ति के किस श्लोक में? सातवें श्लोक में समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का उल्लेख करता है। ठीक है, इससे पहले जो चौथा श्लोक है, चौथे श्लोक में चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा समुद्रगुप्त को उत्तराधिकारी चुने जाने का उल्लेख है। <clears throat> Important हो गया प्रयाग प्रशस्ति, प्रामाणिक देता है जानकारी। अब इनकी नीतियों को लेकर के भी कुछ वर्णन मिलते हैं। समुद्रगुप्त ने गुप्त शक्ति के प्रसार के लिए विजय की आक्रमण नीति को अपनाया। इनकी नीतियों को लेकर क्वेश्चन कई बनते हैं, अभी आप देखेंगे इनकी विजय की नीतियाँ कई आपको मिलेंगी, जहाँ से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। प्रयाग प्रशस्ति में इनको कहा गया है धरणीबंध। ये धरणीबंध क्या है? पृथ्वी को विजय करने वाला बताया गया है।
प्रशस्ति का मतलब ही है उसकी तारीफ किसी की। तो इसके बारे में मैंने आपको पहले डिस्कस कर दिया, क्योंकि ये जो स्तंभ लेख था ये मूलतः अशोक ने बनवाया था मौर्य में, मौर्य काल में, कौशाम्बी में स्थित था और इसको अकबर बाद में इलाहाबाद में लेकर के आके स्थापित करवाते हैं। ठीक है, इस पर कई लोगों का उल्लेख भी मिलता है। तो अशोक ने स्थापित करवाया तो अशोक का मिलेगा, समुद्रगुप्त ने प्रशस्ति लिखवाई है हरिषेण ने, तो समुद्रगुप्ती का उल्लेख में अकबर ले आए हैं तो अकबर अकबर का मिलेगा, उनके साथ बीरबल का भी लेख मिलेगा, उनके बाद जहांगीर का उल्लेख मिलता है। तो पूछा जाता है कि प्रयाग प्रशस्ति पर किसका किसका उल्लेख मिलता है? अशोक, समुद्रगुप्त, अकबर, बीरबल, जहांगीर। प्रयाग प्रशस्ति में सर्वप्रथम भारतवर्ष का उल्लेख मिलता है, ये भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट हो जाता है। देखिए यहाँ एक दिया है एरण स्तंभ लेख, गया ताम्रफलक, नालंदा ताम्रफलक। मध्य प्रदेश के सागर जिले से एरण से प्राप्त एक लेख है। यहाँ पर इनकी पत्नी का नाम मिलता है दत्त देवी। इसमें समुद्रगुप्त को पृथु, राघव राजाओं से भी बढ़कर दानी राजा माना गया है। देखिए चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी प्रभावती गुप्त, अब इनको आगे पढ़ेंगे। इनका एक लेख था पूना अभिलेख। इसमें समुद्रगुप्त को अनेक अश्वमेध यज्ञ करने वाला कहा गया है, लेकिन ये बात ध्यान रखने वाली है कि प्रयाग प्रशस्ति में अश्वमेध यज्ञ का वर्णन नहीं है। समुद्रगुप्त की जो मुद्राएं प्राप्त होती हैं वो छः प्रकार की हैं। अक्सर कर पूछा जाता है कि समुद्रगुप्त की कितनी मुद्राएं प्राप्त होती हैं, तो छः मुद्राएं प्राप्त होती हैं। उन छहों मुद्रा के नाम जो है आप यहाँ एक ही स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। गरुड़ प्रकार, धनुर्धारी प्रकार, परशु प्रकार, अश्वमेध प्रकार, व्याघ्रहनन प्रकार, वीणावादन प्रकार। नाम से ही स्पष्ट है इनकी प्रमुख बातें क्या हैं। देखिए गरुड़ प्रकार की मुद्राएं जो हैं वो समुद्रगुप्त की नागवंशी राजाओं पर विजय का साक्ष्य प्रदान करती हैं। गरुड़ जिस प्रकार नाग पे हावी होता है उसी प्रकार नागवंशी राजाओं पर विजय का साक्ष्य प्रदान करती हैं। इसमें इनको सैकड़ों युद्धों को जीतने वाला बताया गया है। इसके जो पृष्ठ भाग है वहाँ पर सिंहासनासीन देवी के साथ साथ पराक्रम शब्द भी अंकित है। तो सिंहासन पर आसीन हैं अपनी देवी के साथ और पराक्रम शब्द भी उल्लिखित है, तो जिसकी उपाधि का भी उल्लेख होता है। <clears throat> धनुर्धारी प्रकार के जो सिक्के हैं पृष्ठ भाग पर सिंहवाहिनी देवी के साथ इनकी उपाधि है अप्रतिरथ। तो मुद्रा के मुख भाग पर राजा धनुष बाण लिए हुए खड़ा है, तो मुख भाग पर धनुष बाण लिए राजा खड़े हैं तो धनुर्धारी प्रकार का हुआ। पिछले भाग पर सिंहवाहिनी देवी के साथ अप्रतिरथ अंकित है। ये सारे फैक्ट पूछे जाते हैं, ऐसे नहीं लिखे गए। परशु प्रकार, इसमें राजा परशु धारण किए हैं, उनकी उपाधि मिलती है कृतांतयम परशु, तो इनकी उपाधियों का भी उल्लेख इनके सिक्कों पर मिलता है। चौथा है अश्वमेध प्रकार। देखिए ये ही एक प्रमाण प्रमुख रूप से मिलते हैं कि समुद्रगुप्त ने अश्वमेध यज्ञ किया था। इसमें क्या है, यज्ञ रूप में बंधे हुए घोड़े का चित्र और मुद्रा लेख है राजाधिराज। तो पृथ्वी को जीतकर तथा अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान कर स्वर्गलोक की विजय करता है। ये ऐसा उत्कीर्ण है इस पर। राजाधिराज पृथ्वी को जीतकर तथा अश्वमेध यज्ञ का अनुष्ठान कर स्वर्गलोक की विजय करता है। तो ये प्रामाणिक हो जाता है कि समुद्रगुप्त ने अश्वमेध यज्ञ किया था। व्याघ्र हनन प्रकार का सिक्का, इसमें समुद्रगुप्त को व्याघ्र का आखेट करते हुए दिखाया गया है। कौन सा? व्याघ्र हनन प्रकार का। इसमें एक है मकर वाहिनी गंगा उल्लिखित है इसके पृष्ठभाग पर। ये मकर वाहिनी गंगा क्या हो सकता है? तो आप जानते हैं कि जो गंगा घाटी है उस पर विजय के उपलक्ष्य में मकर वाहिनी गंगा और राजा समुद्रगुप्त का भी उल्लेख मिलता है। तो व्याघ्रहण प्रकार के सिक्कों पर राजा समुद्रगुप्त का भी नाम मिलता है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि गुप्त काल में कौन सा राजा वीणा बजाता था? तो वीणा वादन प्रकार का सिक्का मिलता है। इसमें समुद्रगुप्त को वीणा बजाते हुए दिखाया गया, जो उनके संगीत प्रेमी होने का प्रमाण देता है। तो ये छः सिक्के सिक्के हैं। यहाँ से क्वेश्चंस खूब पूछे गए हैं, खूब अच्छे से इसको समझिए, इस किताब को पढ़िए, जिससे आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। सैन्य अभियान देखें, क्योंकि ये जब नेपोलियन कहे गए हैं तो इनका सैन्य अभियान इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए दो चरणों में इनका अभियान चलता है। कैसे? तो पहले तो जब इतना इनका विजय अभियान है तो इन देखते हैं कि आर्यावर्त का प्रथम और द्वितीय विजय अभियान, दक्षिणापथ की विजय, आठविक राज्यों की विजय। तो आर्यावर्त में दो इन्होंने किया, प्रथम द्वितीय, दक्षिणापथ में किया और आठविक राज्य, इनके प्रमुख सैन्य अभियान थे। तो जो इनका पहला है उत्तरापथ का आर्यावर्त का प्रथम अभियान, उसमें उत्तर भारत की तीन शक्तियों को पराजित किया। इसमें कौन-कौन थे? अच्युत, नागसेन, कोतकुलज, इन शासकों को हराया। तो प्रथम अभियान में तीन शासकों को पराजित किया। जब ये द्वितीय अभियान करेंगे तो उसे आर्यावर्त का द्वितीय युद्ध कहा जाएगा। जो बाकी नौ राजा बचे हैं उनको ये परास्त करते हैं। इनका उल्लेख आपको यहीं पर मिल जा रहा है कि आर्यावर्त के द्वितीय युद्ध में समुद्रगुप्त ने नौ राज्यों की विजय की। राजा थे रुद्रदेव, मत्तिल, नागदत्त, चंद्रवर्मा, गणपति नाग, नागसेन, अच्युत, नंदी, बलवर्मा। तो नौ तीन बारह ये हो गए आर्यावर्त के। लेकिन तीन को पराजित करने के बाद ये दक्षिणापथ के राज्यों में कुल बारह राज्य थे, उनको पराजित करते हैं। कौशल, महाकांतार, कोराल, पिष्टपुर, कोटूर, इरंडपल, कांची, अवमुक्त, वेंगी, पालक, देवराष्ट्र, कुरस्थलपुर। जो इन्होंने दक्षिणापथ की विजय की उसके लिए इन्होंने तीन नीतियाँ अपनाई थी। इनको क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है कि समुद्रगुप्त ने दक्षिणापथ की विजय के लिए किन तीन नीतियों को अपनाया था। तो इसका एक नाम है ग्रहण मोक्षानुग्रह। ग्रहण मोक्षानुग्रह नीति है। तो ग्रहण का मतलब है शत्रु पर अधिकार कर लीजिए, यदि वो अधीनता स्वीकार कर ले तो उसको मोक्ष मुक्त कर दीजिए, और यदि वो आपके संरक्षण में रहना चाहता है तो उसको, शत्रु को उसका राज्य लौटा दीजिए, अनुग्रह करिए और उसको अपने अधीन कर लीजिए। तो तीन प्रमुख नीतियाँ थीं दक्षिणापथ विजय की। अभी आर्यावर्त की भी देखेंगे कौन कौन सी प्रमुख नीतियाँ थीं जो इन्होंने अपनाई थी। तो चूँकि तीन पहले आर्यावर्त में हुआ था, फिर बारह दक्षिणापथ में, दक्षिणापथ के अभियान से निवृत्त हुए तो उन्होंने उत्तर भारत में पुनः युद्ध लड़ा, जिसको मैंने बताया आर्यावर्त का द्वितीय युद्ध। इसमें उन्होंने नौ राज्यों की विजय की। ठीक, इनके नाम मैंने पढ़ दिए हैं। अब आटविक राज्य आते हैं। आटविक राज्य जंगली जातियाँ थीं, तो उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले से लेकर मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले तक ये वन प्रदेश के फैले हुए राज्य थे। तो आटविक राज्यों को क्या करता है, ये सबको अपना सेवक बनाता है, उन पर विजय प्राप्त करके। हम्म? इसके लिए आती है एक नीति, परिचारकीकृत नीति। तो परिचारकीकृत नीति मतलब उनको विजय किया और उनको अपना सेवक बना लिया। जो सीमावर्ती नीति, जो सीमावर्ती राज्य थे उनके लिए भी इन्होंने सर्वकर दानाज्ञाकरण की नीति अपनाई। तो वो सभी प्रकार के कर देते थे। इसमें थे समतट, डवाक, कामरूप, कर्तृपुर, नेपाल। समुद्रगुप्त के कुछ विदेशी राज्यों से भी संबंध स्थापित किए गए थे, जैसे देवपुत्र शाहिसा नुशाही, शक, मुरुंड, सिंघल। तो इनके नाम मिलते हैं। अब यहाँ पर इनकी आती हैं कि समुद्रगुप्त की विजय नीतियाँ क्या-क्या थीं। तो देखिए यहाँ आपको मिल जाएंगी, पांच प्रमुख नीतियाँ देखने को मिलती हैं, जिनमें है राज्य प्रसभोद्धरण की नीति। ये राज्य प्रसभोद्धरण की नीति क्या थी? मगध के आसपास राज्यों को पराजित कर उनको राज्य में मिला लिया गया, पहली नीति। दूसरा क्या था? सीमांत क्षेत्रों के लिए थी सर्वकर दानाज्ञाकरण की नीति। पूछा जाएगा ना कहाँ की नीति थी, कि ये सभी प्रकार के कर देंगे जो सीमांत सीम, सीमावर्ती राज्य थे। जो आटविक जनजातीय राज्य थे उनको सेवक बनाया था ना, तो परिचारक, तो परिचारकीकृत नीति। दक्षिणापथ में उन्होंने नीति, तीन नीति लाई थी, ग्रहण, मोक्षानुग्रह। देखिए इसी में ग्रहण भी है, मोक्ष भी है और अनुग्रह भी है। तो दक्षिण भारत के बारह राजाओं के संघ को पराजित कर उन्हें उनके राज्य पुनः सौंप दिए। नीति क्या थी? ग्रहण, मोक्षानुग्रह। और विदेशियों को पराजित कर उनके साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किया, ऐसी नीति कन्योपायन नीति कहलाती। तो समुद्रगुप्त की विजय नीतियाँ थीं। बहुत ही दूरदर्शी शासक, भारत के नेपोलियन कहलाने वाले विंसेंट स्मिथ ने इनको कहा है भारत का नेपोलियन। अश्वमेध यज्ञ का क्या प्रमाण मिलता है? तो आपने देखा कि सिक्कों पर इनको अश्वमेध यज्ञ का उल्लेख मिलता है। इनको अश्वमेध पराक्रम की उपाधि इन्होंने धारण की थी। अगर इनसे पहले देखा जाए तो पुष्यमित्र शुंग, शुंग वंश में थे, उन्होंने दो अश्वमेध यज्ञ किए थे, पतंजलि उनके पुरोहित थे। इसको मैंने पिछली क्लास में डिस्कस किया हुआ है।
तो समुद्रगुप्त को आप देखते हैं कि एक विशाल साम्राज्य की स्थापना करते हैं जो हिमाचल, हिमालय से लेकर विंध्या तक और बंगाल की खाड़ी से लेकर पूर्वी मालवा तक विस्तृत था। तो मान के चलते हैं कि अगर पूरा उत्तर पश्चिम छोड़ दिया जाए तो समस्त उत्तर भारत इनमें सम्मिलित था। प्रमुख विशेषताएं क्या मिलती हैं? देखिए, समुद्रगुप्त विजेता के साथ साथ कवि, संगीतज्ञ, विद्या के संरक्षक भी थे। वीणा बजाते दिखाया गया, कविराज की उपाधि उनको प्रदान की गई है। इनकी उपाधियां थीं व्याघ्र, पराक्रमांक, अप्रतिरथ, पराक्रमांक, जो आपने इनके सिक्कों पर देखा। एक थे बौद्ध भिक्षु वसुबंधु, उसको उन, इन्होंने संरक्षण दिया था। एक लेख पता चलता है कि श्रीलंका के शासक थे मेघवर्ण। ये पूछा जाता है, श्रीलंका के शासक मेघवर्ण ने गया में एक बौद्ध मठ बनाने की अनुमति मांगी थी। किससे? समुद्रगुप्त से, और इसकी अनुमति दी गई थी। बाद में वही विशाल बौद्ध विहार के रूप में विकसित हुआ। एक ताम्रपत्र है जहाँ पर समुद्रगुप्त को परम भागवत की उपाधि मिली। अब इसके बाद अगले शासक आएंगे चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। चूँकि इनका जो शासनकाल था 350 से 375 तक था समुद्रगुप्त का, तो 375 से लेकर 415 ईस्वी तक चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, इनकी उपाधि है ये, <clears throat> का उल्लेख मिलता है। तो पहले जो पढ़ा था वो चंद्रगुप्त प्रथम थे, उसके बाद आते हैं समुद्रगुप्त, उसके बाद देखिए एक आते हैं रामगुप्त, लेकिन इनका उल्लेख नहीं मिलता है। तो बताया कि अभी शुरुआत में ही स्रोत में बताया कि विशाख दत्त की एक रचना थी देवी चंद्रगुप्तम नाटक था ये। इसमें रामगुप्त का एक उल्लेख मिलता है कि इस नाटक से पता चलता है कि समुद्रगुप्त के बाद रामगुप्त गद्दी पर बैठते हैं, लेकिन शकों से पराजित हो जाते हैं। जब शकों से पराजित हो जाते हैं तो भयवश वो अपनी पत्नी ध्रुव देवी को और शकों को देने के लिए तैयार हो जाते हैं, उनको सौंप देते हैं जिससे शांति बनी रहे। इससे क्या होता है, उनके जो छोटे भाई चंद्रगुप्त द्वितीय होते हैं वो बहुत क्षुब्ध होते हैं और इसका बदला वो लेते हैं किससे, शकों को पराजित करके। तो शकों को पराजित करते हैं और ध्रुव देवी को वहाँ से बंदी मुक्त कराते हैं और बाद में उनसे विवाह कर लेते हैं और क्या करते हैं, जो ये रामगुप्त है ना, इनको मार देते हैं कि तुम अपनी पत्नी की रक्षा नहीं कर सकते हो तो देश की रक्षा क्या करोगे। और जब वो विधवा हो जाती हैं तो वही ध्रुव देवी से वो विवाह कर लेते हैं। तो ये एक उल्लेख मिलता है रामगुप्त का। तो इससे माना जा सकता है कि चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के पहले एक शासक आते हैं रामगुप्त, बाकी इनकी ऐतिहासिकता बहुत अधिक नहीं मिलती है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य का एक उल्लेख मिलता है चंद्र। अब ये क्या है, तो देखिए दिल्ली में कुतुब मीनार के पास में मेहरौली का लौह स्तंभ है। ये एक लौह स्तंभ है कुतुब मीनार के पास, इसमें चंद्र नामक राजा की कीर्ति का वर्णन किया गया। तो ये चंद्र जो है चंद्रगुप्त द्वितीय से इसकी पहचान की जाती है। इसके अलावा इसका उल्लेख मिलता है उदयगिरी गुहाभिलेख में, यहाँ भी चंद्रगुप्त द्वितीय की विजयों का उल्लेख मिलता है।
शासनकाल के कालक्रम की अगर दृष्टि से देखा जाए तो मथुरा का स्तंभ लेख जो है वो पहला प्रामाणिक गुप्त लेख है, इसमें तिथि का उल्लेख हुआ है। तो मथुरा का स्तंभ लेख, उदयगिरी गुहा अभिलेख और मेहरौली का लौह स्तंभ लेख। तो चंद्रगुप्त द्वितीय से संबंधित वे प्रमुख प्रमाण प्रमाण हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने जो अपना साम्राज्य विस्तार किया, वैवाहिक संबंधों से प्रारंभ करते हैं। तो इन्होंने राजकुमारी कुबेर नागा, ये नागवंश की राजकुमारी थी, <clears throat> इनसे वैवाहिक संबंध स्थापित किया। बाद में इन्होंने अपनी पुत्री प्रभावती, जिनका भी आपने अभिलेख देखा था, वही है ये पुत्री प्रभावती, का विवाह वाकाटक वंश के राजा रुद्रसेन द्वितीय के साथ किया। जिनके पुत्र थे कुमारगुप्त प्रथम, उनका विवाह कदम्ब शासक काकुत्सवर्मन की पुत्री से किया। तो वैवाहिक संबंध स्थापित किया। अब बताइए कि यदि वाकाटक वंश से इनका साम्राज्य, इनके वैवाहिक संबंध स्थापित होंगे तो इनका भी प्रभुत्व बढ़ेगा। तो होता क्या है कि पश्चिमी मालवा पे इनका जो क्षेत्र है, प्रभाव है, वो वाकाटक राज्य पर जो है और पश्चिमी मालवा पर अच्छा हो जाता है। तो हो हुआ क्या कि इससे इनको पश्चिमी समुद्र तट मिल गया व्यापार के लिए। इससे क्या हुआ, मालवा जो उसका मुख्य नगर उज्जैन था वो समृद्ध हुआ। तो इन्होंने उज्जैन को बनाया द्वितीय राजधानी। पहली क्या थी? पाटलिपुत्र। तो पाटलिपुत्र पहली, दूसरी उज्जैनी राजधानी थी। कौन बनाते हैं? चंद्रगुप्त द्वितीय। शकों को लेकर के कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय से। देखिए, जो अंतिम शक शासक थे रुद्र सिंह तृतीय, उसको पराजित करते हैं चंद्रगुप्त द्वितीय। तो उज्जैनी चूंकि आया तो उज्जैनी के अंतिम शासक शक शासक थे रुद्र सिंह तृतीय, उनको पराजित करके, तो शकों को पराजित करने के बाद ही इन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी, जिसका अर्थ होता है पराक्रम का सूर्य। जो भारतीय अनुश्रुतियाँ हैं ना, उन्हें शकों का विजेता घोषित करती हैं, इसे कहा गया है शकारी। तो शकारी किसको कहा गया है? चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य को। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने शकों पर जब विजय प्राप्त की तो मालवा क्षेत्र में व्याघ्र शैली के चांदी के सिक्के चलाए। तो मालवा में व्याघ्र शैली के सिक्के, तो शकों से संबंधित इनके दो तीन बातें हैं जो पूछे जाते हैं। इनके अन्य नाम भी हैं देवगुप्त, देवराज, देवश्री, इनकी उपाधियां हैं विक्रमांक, विक्रमादित्य, परम भागवत। चंद्रगुप्त द्वितीय का जो शासन है वो केवल युद्धों के लिए नहीं बल्कि कला और साहित्य के लिए जाना जाता है, क्योंकि इनके दरबार में थे नवरत्न। ये नवरत्न कौन-कौन से थे? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कौन से चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के नवरत्नों में थे या नहीं थे, ऐसा करके पूछा जा सकता है। तो कौन-कौन थे? नाम लिखे हुए हैं: कालिदास, धन्वंतरी, छपड़क, अमर सिंह, शंकु, वेताल भट्ट, घटकर्पर, वराह मिहिर और वररुचि। तो ये नवरत्न हैं। इनकी जो रचनाएं हैं वो अच्छा प्रमाण भी देती हैं।
जो चंद्रगुप्त द्वितीय थे विक्रमादित्य, इनके काल में एक चीनी यात्री आते हैं फाहियान। देखिए इनका काल क्या है, तीन सौ निन्यानवे से चार सौ चौदह ईस्वी। और आप जानते हैं कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य का कालक्रम है वो तीन सौ पचहत्तर ईस्वी से शुरू होता है और चार सौ पंद्रह ईस्वी तक। तो पूर्णतः उनके कार्यकाल में फाहियान आते हैं। फाहियान का यात्रा विवरण बड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा इसको देखते हैं। यहाँ पर डिस्कस किया गया है। तो फाहियान चीन, मध्य एशिया, पेशावर के स्थल मार्ग से तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में भारत आया। ताम्रलिप्ति से श्रीलंका तथा पूर्वी द्वीपों से होते हुए समुद्री मार्ग से चार सौ चौदह ईस्वी में स्वदेश लौट गया। वर्णन क्या किया? मध्य देश ब्राह्मणों का देश था, सुखी संपन्न थे और लोगों को मृत्युदंड नहीं दिया जाता था, केवल आर्थिक दंड दिया जाता था। यह फाहियान कहते हैं। मध्य देश के लोग किसी जीवित प्राणी की हत्या नहीं करते थे, मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन का प्रयोग नहीं करते थे, कुछ अपवाद थे चांडाल। क्रय विक्रय में कौड़ियों का प्रयोग करते थे। इसने कई पवित्र बौद्ध स्थानों की यात्रा की, संकिसा, श्रावस्ती, अनेक स्मारक भिक्षु देखे, पाटलिपुत्र में अशोक का राजमहल देखा। उसको बताया कि ये तो देवताओं द्वारा निर्मित है, क्योंकि वो इससे प्रभावित हुआ था। उसने नालंदा, राजगृह, बोधगया, वैशाली, श्रावस्ती, कपिलवस्तु की भी यात्राएं की। चीनी ग्रंथों में भारत को नाम दिया गया है यिन तू। किस नाम से जाना जाता है भारत को? यिन तू। तो ये एक नया नाम भी आप जान लीजिए कि चीनी ग्रंथों में भारत को कहा गया है यिन तू। अब देखिए, चंद्रगुप्त द्वितीय के समय पाटलिपुत्र और उज्जैनी विद्या के प्रमुख केंद्र थे। चंद्रगुप्त द्वितीय का जो सचिव था वीरसेन, वो शैव धर्मानुयायी था, जबकि सेनापति आम्रकार्दव बौद्ध अनुयायी था। चंद्रगुप्त द्वितीय का काल ब्राह्मण धर्म के चरमोत्कर्ष का काल था। इसके बाद आएंगे कुमारगुप्त प्रथम या महेंद्रादित्य। इसको हम लोग अपने अगले लेक्चर में कवर करेंगे, क्योंकि लेक्चर बहुत बड़ा हो जाता है तो पढ़ने में थोड़ा सा मन नहीं लगता है। इस वीडियो को बार बार आप देखिएगा, बहुत अच्छे से ऐसा ही डिस्कस करेंगे, बिना किसी जल्दबाजी के, समझते हुए चैप्टर को समझेंगे। अगर एक बार आप इसको अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको बहुत अच्छे से चीज़ें याद हो जाएंगी। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में कुमार गुप्त के साथ। देखते हैं कि जो इनके कुमार गुप्त प्रथम महेंद्रादित्य हैं, उनकी प्रमुख बातें क्या हैं। गुप्त साम्राज्य को कंटिन्यू रखेंगे अभी आगे दो लेक्चर में, जिससे कि आपको ये अच्छे समझ में आ जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।